हरे कृष्णा। गुड़ी पड़वा या ugadi नए साल को स्वागत करने के लिए मनाई जाती है। हिंदू पंचांग गुड़ी पड़वा के दिन से प्रारंभ होता है। इस दिन कोई भी शुभ काम करने के लिए पंचांग देखने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि ये दिन अपने आप में ही एक पवित्र और शुभ दिन होता है। गुड़ी पड़वा एक त्योहार अवश्य है, लेकिन इसका तत्व गुह्य है। आज हम उसी के बारे में चर्चा करेंगे। ब्रह्म पुराण के अनुसार भगवान विष्णु के नाभि से प्रकट हुए कमल के पुष्प पे ब्रह्मा जी का जन्म हुआ। उन्हें सब कुछ अंधकार दिख रहा था और वो समझ नहीं पा रहे थे कि उनके जन्म का उद्देश्य क्या है। भगवान विष्णु ने जब उन्हें ज्ञान प्रदान किया, तब ब्रह्मा जी ने आज ही के दिन सृष्टि की रचना शुरू की। इसलिए गुड़ी को ब्रह्मध्वज माना जाता है और पड़वा का अर्थ है प्रतिपाद। इस दिन से चैत्र नवरात्रि का भी शुभारंभ होता है। रोज विभिन्न देवी को पूजा जाता है और उनसे प्रार्थना की जाती है कि भगवान की भक्ति करने के लिए वो हमें आशीर्वाद प्रदान करें। चैत्र शुक्ल नवमी को भगवान श्री राम का जन्म होता है। चैत्र प्रतिपाद से नौ दिन पूजा अर्चना का अर्थ होता है कि हम उत्साह से नवमी के दिन श्री राम की पूजा कर सके, जिसके लिए गुड़ी को विजय पताका भी कहा जाता है, जो प्रतीक है भगवान राम का, रावण के ऊपर विजय का और उनके अयोध्या वापस लौटने का, माता सीता और लक्ष्मण जी के साथ। भारतवर्ष के कई प्रदेशों में इस दिन पे नव वर्ष बड़े ही हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा से पूर्व घर और आंगन की अच्छे से सफाई की जाती है। लोग अपने घर पे गुड़ी लगाते हैं। गुड़ी का कुछ ऐसा महत्व है कि डंडी पर जरी का कपड़ा लगाया जाता है जो समृद्धि का प्रतीक होता है। उसके ऊपर फूल की माला लगाई जाती है जो पवित्रता का चिन्ह होता है। इसके साथ नीम के पत्ते जो आरोग्य और मिठाई की माला जो रिश्तों में मिठास का प्रतीक होता है, और इन सबको बड़े ही सुंदर तरीके से सजाया जाता है। और इसके साथ आम के पत्ते और चांदी या पीतल का लोटा भी रखा जाता है। कई लोग घर के आंगन में रंगोली बनाते हैं। तो चलिए गुड़ी पड़वा के लिए अपनी श्रद्धा बढ़ाते हैं और भगवान की भक्ति में अग्रसर होते हैं। आप सभी को गुड़ी पड़वा की ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद। हरे कृष्ण।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.